दोस्तों प्रधानमंत्री मोधी अपने आठ वर्ष के कारिकाल की उपलब्धियां गिनाते हुए हिमाचल प्रदेश में जनता से मुलाकात के बीच सिमला की एक लड़की से बात चित करते दिखाई देते हैं जो पीम मोधी की मा की पेंटिंग उनको बना कर सौण रही होती है दरसल ये वीडियो सोशल मीडिया पर प्रधान मंतरी मोधी की तारीफ में खूब सेयर किया जा रहा है दिखाया जा रहा है कि कैसे हिमाचल प्रदेश की जनता PM मोधी के 8 वर्षों की खूप सराहना कर रही है दोस्तों इस वीडियो में अगर आप गौर करें तो जो लड़की प्रधान मंत्री मोधी की मा की तस्बीर PM को सौपती दिखाई दे रही है वो PM को पूछे बिना ही बताना चाहती है कि उसने PM की भी पेंटिंग बनाई थी लेकिन उसे DC सर ने अपना बता कर मोधी को भेट कर दिया लेकिन दोस्तों अगर आप थोड़ा और दिमाग पर जो डाले तो आपको पता चलेगा कि कहीं न कहीं प्रधान मंत्री मोधी इस बात पर बहुत ही कम दिलचस्पी दिखाते हुए आगे बढ़ जाते हैं कहते हैं हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं जैसे ही सिमला की इस बच्ची के मुँसे आवा जाती है कि आपकी पेंटिंग भी मैंने बनाई है सर और आगे भी कुछ बोलना चाह रही थी कि आपचारिक्ता की जल्दी में प्रधान मंत्री मोधी जी हाँ उटा कर चुप कराते हुए कह देते हैं कि हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं इतना सुनते ही उस बच्ची के चेरे पर अचानक से आई उदासी साफ जलकने लगती है आप देख सकते हैं कि मेहनत से बनाई पेंटिंग पर जब मोधी की दिल्चस्पी नहीं दिखाई देती तो बच्ची मायूस हो जाती है पीएम मोधी के इस वाइरल वीडियो पर तारीब के साथ सवाल उठाते हुए स्वतंदर पत्रकार अजीत अंजुम कहते हैं अच्छी तस्वीर मोधी जी को पेंटिंग गिफ्ट करने वाली लड़की आखिर में भी कुछ बता रही है सर आपका भी बनाया है लेकिन डीसी सर की तरफ से आया ऐसा ही कुछ सुनने में आ रहा है पीएम मोधी से कुछ कहना चाह रही थी मोधी जी को सायथ थोड़ा सुनना चाहिए था एक ही दिन में मोधी जी की मा की तस्वीर हिमाचल की इस लड़की ने मोधी जी को भेट की मोधी जी की भी सायग बनाई थी लेकिन DC साहब ने यही पेंटिक देने को कहा वीडियो देखकर तो यही लग रहा है दोस्तों ऐसे में इस तस्वीर पर आप क्या सोचते हैं हमें बताईए क्या आपको भी लगता है कि प्रधानमंत्री मोधी ने वाकई उस लड़की की भावनाओं को इग्नोर किया है या ये सब सवाल बेफिजूल के हैं आपकी क्या राय है हमें बताएं वीडियो पसंद आया के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार